अज पंजाब डेफसेट चाहा है और पंजाब दा डेफसेट दा हाल आता है ने फार्मिंग सेक्टर, इंडस्ट्री, कॉमर्स, सर्वी सेक्टर, चारां दे चारां सेक्टरां दे अंदर बैक बच रही हैं और स्टेट गौर्नमेंट दा रवहिया उधासीन है निश्करिये है और लगातार मेरा पंजाब पिछे जा रहे हैं पदान किन्नों रांगरे ने टेट जीरो गया इंडस्ट्री जीरो हो गही है पिछे चलीगी है ग्रोथ जीरो है फार्मिंग शेक्टर दे अंदर कोई नवी करांती नहीं आ रहे हैं और पिंजाब सरकार पिछले टाहियां सेलाज आज तक इंडेस्टिल पॉलिसी, कॉमर्स पॉलिसी, सर्विस सेक्टर पॉलिसी, फार्मिंग सेक्टर जी रेवलिशन एक वी स्टेप अगे निवत पाई तुसी ट्रेड दी और फार्मिंग दी गल कर रहे हो, ओ केंदे जी फार्मर दे सब तो वड़ी दुश्मन है, जेकर ओ बीजेपी है, दूसरी गल ट्रेड दा एक बहुत वड़ा मुद्दा अमरसर देनाल भी जुड़ा होया, जड़ा इंडो पार्क ट्रेड सी, ओ केंदे बी हिंदुस्तां च बने और अमेरिकन दी जेब चिज़ ऐब आइफून हा हिंदुस्तां च बने अज इंडुस्त्रियल वर्ल्ड दे अंदर बैस्ट डेस्तिशन ओफ इंडेस्ट्री इंडिया, एककोनुमिक जड़ा शिस्टम मां इंदोस्ता अर्थ वश्ता है, आछी चोद और आज विशव दे अंदर पारत दी अर्थ विवस्ता समनों तेजी न वद न लिए अर्थ वस्ता तुसी कहा रहे हो फार्मिंग दे ले इसी काम कर रहे हैं फिर जड़े सड़कां ते यह तो अडियां गडियां दा किराओ कर दे ओ कौन लोग ऐसे की फार्मिंग असे थी काम करने हैं जुबानी करना नहीं ही गया है मैं दोसो तो अड़ाइडना तुजर्ब है है इनने पुराने तुसी पत्रकार हो क्या यूरिया दे वंडन ते लाठी चार्ज नहीं सी होंदा पिछले दास साल जगती देख्या कि लाठी चार्ज होया हुए क इंदोस्तान दा दोजर तेरा चोदा दा बजट है लगबग यारा हजार करोड फार्मिंग दा अजवल सवालक करोड दस गुना बढ़े हैं देश दा बजट है कालियां चेंडियां दे कौन वाले कौन जेड़े जिना पार्टियां दी जमीन अथो निकल गई है राइनी त किसान जिए रा करोड करोंड किसान दे कांट च, दोजर अरपयां सिधा बैंक कांट च आ रहे हैं? कि यहारा कुरोड किसाना नूँ आ रहा रहा ना उखुश है अगे दास्टेज अरपेदा चेक कॉंग्रेजे किसे आंधिनी देना हुंदा सी तो वीचे चार दिलाल हुंदा सी आज दिल्ली दो पैसा सिद्धा और बैंक कॉंड चा रहा है फिर किसाना दी समना उड़ी डिमा किसे आड़ती दलाल किसी होर को पैसा जान दी बजाए शिद्धा किसाने बैंक अकाउंट पैसा पहुंच रहा है जडे लोग विरोद करा रहे है वो किसान क्रेज मैं प्लिटिकल पार्टी अंडे किसान विंग ने में दो सो किसान समय देकियार सवामीनाटन कमिशन दी रि चूट बोल्या जा रहा है और चूट पुलिटिकल पार्टिया बोल रही है कि तो अडिया मैस्वी देश दी सब नोड़ी पंचायच कमिट्मेंट है प्राइमिस्टर ने हुन दिती है आज तो देड़ दो साल पहले केवल उलजान वस्ते प्रणंप पैदा करना ने अनदाता घर पर्दानीम दर्च शातियां किता one इ不会 पहले जातिया ने किया तो दुसरी नारी और युवा चार ईंहने समने रखके काम करन दी गल के यह उन अन दाता आवास्ते जो दो नैशनल कमिट्मेंट प्राइमिस्टर दे रहा है और अन दाता से देश दे बजट दे गेट खोलते ने खजाने दे गेट खोलते ने सर काटनी अन्दा कि तो उसी देश दी फार्मिंग डिपार्ट्मेंट दा प्रशीदा बजट सवाल लग करोड कर दें और आज दिख रहे हैं स्वामी नातिन क्विंशन साथ दी रिपोर्ट सी कि ए प्लस ब्लस बी प्लस टू उस फार्मुले लेना मैस्वी तैकरो असी उसे फार्मुले लेना मैस्वी तैकर गांदी का लमरत सर्दे विचा के अपनी स किसानी और जवानी जड़ी यानिके उन्होंने क्या पहला उन्हें ने देश्दा जवान ख़त्म कीता अगनी वीर दानने जिकर कीता और किसान इस चीजनों इस ब्यान नों तुसी किता देखो राहुल गंदी जी ते मंद बुद्धी बालक है कदी वाइनट जाने ने कि त तिरंगा ने नहीं चलेगा तिरंगा जाकर मुस्लिम लीग के कारले जमागरादों उन्हान ने अपना है जारी किता मैं फैस्तो अजंडा लिता मुस्लिम लीग को जिस व्यक्ति को ना अजंडा ना धंडा है आज कुछ भी बोल लिए उन्हां नहीं पूछो ना कि जब साजी और आप कट पूतली सरकार चलाते थे तो देश का क्रीजी बेटेट कितना था आज कितना है फ्रेक्ट्स बोल रहे हैं मोधी सरकार ने करोड़ा जडियां लगपती सी उनना अरपती बनाता मैं करोड़ा लोग कानू लगपती बनाऊंगा एक एक लगफर पर आउना दि सब्सक्राण दे एडिसन नो रेड कारपटे बठाके बचाके वापस पर ही दिता है उननीसो चरासी दे सिक्कत लोगा रहते क्यों नहीं बोले पंजाब चाहे हो दसो ना कि लाशान दा टेरला आया सी कल्ले कले ले सिखाने करांचों वोटर लिस्ट ना टिक करकर करके सिक् अधिया आप चाहरे हो हर मंदर साथ यह नहीं अम रस्तर और हर मंदर साहब नो एक ग्लोबल सेंटर पर बनावान किता की माफी मंगो ना पहले सिक्क विद्वा को लोनी दिल्ली जबनी किरे कारेंट बनी ओस विद्वामा कांग्रस यह नो ना दे काराले नो मारे आ सारे न कि आज जे ओकमनलाद जी ने गुर्दवारा साड़ेया रिकॉड़ीड है एफ़ाइर ची भी रिकॉड़ीड है वे ना दे लीडर है और वो केंदे बीजेपी तरम्दीर आज दिती है कि मैंने सर्दार मारते हो आज भी कांग्रस यह लीडर है ना क्यों नहीं जवाब दे दे राहुल गंदी और राहुल गंदी चूट बोल ले अगर हिंदोस्तान चाप बोलन दा वर्लड जी रिकार्ड होएगा और राहुल गंदी ना मिले और ऐस विचे ही उन्हें पार्टी विए उन्होंन सीरिएस ली ले लिगे विच्च एक किताब दा जिकर कर देने पुछना चाहना हूं, राहूल गंदी जी अमर्जंसी किनने लगाई शाइद रख्के, सविधान जादा संशोधन किनने किते, महिलावा दे राइट्स, शाब अनो के चीशन नुसाइद रख्के किनने किते, देश चाहनना चाहना है, केवल ब्यान देन नहीं, फैक्ट्स की ह प्रेक्ट सेदस्दे कि सबने ज्यादा संशोद नसी किते और सविधान बानान वाले डॉक्टर भीम्राव अंबेद कर जीदा कॉंग्रस लगातार अपमान कर दी रही उन्हानु अनुं हराना से प्लैनिंग कर दी रही इवन उन्हाने जो दो देच अड़ी तो उन्हानु सं सब्सक्राइब भारती जंता पार्टी ने देज देंदर सविधान दिवस मनाना चाहिए दोजर चोदा दोबाद असी सविधान दिवस चुरू किता है जिनिक टुमिट्मेंट साधिये सविधान दे परती इते इना दे किरदार जान दा है कि यह नहीं कदी कुछ किता नही और मैं ते समय ना जो ब्यान सुक्भीर बादल ने दिता है उद्धर भाग गया पुरूना है तुसी पंजाब नू संपरते किता दे धारते मनना चान देओ शुक्भीर जी जो दो तुसी पार्ती जंता पार्टी दी सरकार चे मंत्री हो वो ते फेर सिक वोट पावे ठीक ह भीबाजी मंत्री रहें नौ साल आठ साल ठीक है सरदार पर कासिंग बादल साड़े वोट नाल 15 साल मुख्य मंत्री रहें अठारा साल ठीक है ते जदो सिक सानू वोट सिद्धा बादे वे तान गलत लगदे और सिक नहीं लगदा आप एड़े ब्यान दे रहे हिंदू सिक पाई चाहरे थे खलाफ लड़ान दा ब्यां दूजे पासे जावां ता बीजेपी ने अमरसर तो सिक अमीदवार बनाया अकली दल दी गाल करी उन्होंने हिंदू कैंडिडेट उता पर एते उन्होंनों पुछना पुछना जाकर साड़े से कोई हिंदू सिक नहीं सब मंत्री रहे तुसी 15 साल तो टे बापू जी क्यों परदान मुख्य मंत्री रहे तुसी क्यों विबाजी ओते मिनस्टी जब एठे ले बरनाला साब क्यों मंत्री रहे कि अकाली दल अपनी जमीन चड़ चुका है और मैं सोचना कि सरदार परकासिक बादल सुवरकाच उना दवासवाए बड़ी महान शक्षिया सी उते रो रहे होंगे कि मेरे बेटे ने पंजाब दे पाहिचान रते कलाफ बते पंजाब दी पंजाबी सोच दे पंजाबिएत दे खलाब बैन दे ताया मानस की जाट सब एक को पहचान बो और हैंब्त हिज़ाख करना पिछोई करन लगे हैं लेकिन असी पननतिबर सक्वित बात है जी मन्या कि आज तुसी करारी हार देख रहे हो तौन लोग छटके जा रहे है धराशाई हो रहे हो लेकिन आसी पंजाब दा महोल थे ना के आम आजमी पार्टी दा तुसी जिकर कीता है दुझे पासे नशा तुसी समझे तब तो पहला मुद्दा है करी आज जे चाड मैं याद कराना आथ कि खुड़ी कोठी में पेंपने पता है जिए पुच्छा शेलोचा रहे हो रहे रेद्दे खनन दा माफिया दा टैची हून करी कोठी पहुंच रहा है। रावल गादी ने मी जिकर किता कुछ पतर का रहा रहा हूंने नाम नहीं लिया। रहा हूंने लिया पतर का रटे रटाया सवाल पुचने ने लिए उन ने मजाग उड़ाया। तुसी बी इंटर्व लेती है। तुझे रटे रटाया सवाल देने बुच्छा मोधी सामने तौडे टीवी ने भी लेती है। तुसी जवाब देज दी प्रेस सब्तंतर है, मीडिया सब्तंतर है, लेकिन जिना लोगा ने जिना दा इतिहास है मीडिया दा गला को टंदा, जिना दा इतिहास है अमर्जंसी लगा के मीडिया होसिज दे बार ताले लगांदा, जिना दा इतिहास है, सेंसर लगांदा, उननों शकल शीशेच अपनी दिशती है अकरी स्वाल, कॉंगरस दे तरन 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 तो उमीदवार को लगी जिराए गल कहन दे है कि बीजे, बीएस एफ दे कोड़, पजा किलो मेटर दा जिडा के रा उनना दे कोड़ है, ते नशा जिडा पाकिस्तान तो अंदा हो केंदे मकी नी आ सकती, इस करके कितने किते वड दे लेवल ते मिली पोगता है, ताँ ड्रग जेरी पाता है। बीएस एफ ने फड़ंदा दिकार है, पंजाब पुलस को ना फड़ंदा दिकार नहींगा, तो तुझी पर्चया क्यों नी रिजिस्टर कर दे, तुझी क्यों नी पकड़ दे तो अनपता है माफिया का कोई, क्या माफिया नल कोई रिष्टा है, पंजाब किलो मेटर तक बीएस एफ फड़ सकती है, पंजाब पुलस नहीं फड़ सकती है, किरे नहीं लिखिया, और पर्चा रिजिस्टर बीएस एफ वड़े, या आम नागरी गरी जीवजी भी पकड़ के किसे ड्रग स्टून दे सकते, ओ ठाना पंजाब पुलस दा नहीं और बीएस अफ दा न आ रहे हैं यहां भिक रहे हैं, तो पंजाब पुलस किते हैं, क्यों आमानी पाटी नहीं नहीं हाथ बनने ने, हाथ ते अन्य बनते कि गैंग्स्टर जेल दे अंदरों स्टूडियो मना के इंटर्वू करता है, और पंजाब पुलस दा एक सीनियर अफसर कहन दा है, जी आमानी पाटी पंजाब दे अंदर गिफ्ट है रंगदारी, आमानी पाटी दा गिफ्ट है अपहरन, आमानी पाटी दा गिफ्ट है पंजाब दे अंदर गैंगिजम, आमानी पाटी दा गिफ्ट है पंजाब दे अंदर गैंगिजम, आमानी पाटी दा गिफ्ट है जाएक वातावरन चे तमस आमादी पार्टी दा गिफ्ट है पंजाब दे पाहिचारी चे तनाव मैं दसो एंडे साल हो गेता पत्रकारिता कर देया हिंदू सिख कदी लड़े आपस कदी किसे ने मंदर दे बार आके चांगणा मारी हैं किसे ने गुर्दवारे दे बार तक पॉंच गया पंजाब दी हुक्रमान खुकमरान सुत्ते सी तो कोई निकले आते जाके उने गुर्दवारे बार चंगणा मारती हैं किद्दर लेके जारे हैं पंजाब बंदा केंदा मैं टार्गेट किल करें मैं नो मारांगा पोलस नो जाके एकला रिपोर्ट कर दे अ नेक्सिस कौन है कौन चला रहे हैं नेक्सिस और मुख्यमंत्री जी पुलिटिकल टूरिजम चड़े को पंजाब दा त्यान करिए पंजाब दे हलात की ने आज टाइस साल बाद भी पंजाब दे एक सो स्तार हैं मेले अंकल इक वी इट अगीनी दसने से किया एक इट दा प हेल्थ मिशन दा पैसा आया एक्सरे मशीन ना बदलना से लेबोर्टरीज लगान वस्ते टीवी हॉल बनाना से अधी पोस्टर दे खर्च करता हेल्थ मिशन ने बारा पेंदा नोट कड़े चीफ सेक्टी ना हलात की ने कोई मीडिया उस तो अडी ख़बर ना दिलावे उस मेडिया उस्टियं तरा बंद कर दियो ऊस मेडिया उछ तो टैरिस्तर ना जोड़े की ब्लैंक रा दियो जवहल कि नोख ढ़ात करेंदा ए और में आम आंदी पार्टी उत्थे तड़ा पाई चा रहा है दिलीच नूरा कुष्टी खेल दे पुझाब जिकर की ता कि एक दुकान दे दो शट्र मैंने दसो उत्थे पाई चा रहा है पंजाब चाम आदी पाई है ते कांग्रस होगा चारा कट्या जा रहा है रोज प्रताब बाजवा वडिंग दे ब्याना अंदे ने कि आज फलाना कांग्रस लीडर फाल लेया जल्द गल्त फड़ेया होगा दे करप्ट ने चोर ने ब्यास पार अंदे हो चोर ठीक हो एंदे इसातली ट्रपदियां कि नहिया कुमा ठीक हो जन्दा और जड़ा भारत तेरे तुकड होंगे और आगाना केजरिवाल गंदे कि खड़े नहीं किते हैं ने क्या मुस्लिम लीग दे दबावच के तरंगे सरंडर नी किते हैं चुनाब पठक गया इना दा इना दिहाच्य चुनावनी है का देश दी जनता मोदीज देना आला है और एटारा लीडर ने जड़े पर केजरीवाल साब वी देख रहे you regards गंदी जिनो उनाधी उमर तो दसीता कातानिया करेच्य वाल साइन की Pacer सीचह ली लाटारे सारी स्टेट हो के थे Spl परिवार के नहीं प्रदानमंत्री बनना है। ए अठाराँ लोग ने जड़े केंदे सी प्रदानमंत्री बनना है। और अठाराँ देज दें तुक्डे यांच वंडया राया बहुमत आये। वह भी कहे रहे थे कि बीजेपी ने दोस्टो तो पार दिया। तुक्डेयांच वंडिया आया बहुमत आये, तुक्डेयांच आये, और अजी नोच-नोच के हिंदोस्तान दी अर्थवस्तानों खाईये, लंगडी सरकार चंदे हो, और मुंगेरी लाल दे सपने आच कमजोर सरकार चंदे, पर भारत दे नागरी का दा सोपन बड़ा होता है, और देश्च नरेंदर मोदी दी लीडर्शिप लंगडी नहीं मोदी दी लीडर्शिप तगडी मजबूत, डिसाइसिव, डैनमेक देशा से कम करना ली सरकार चंदे, बिल्कुल एने तरुम चुग जिनना ने अपने स्यासी विरोधियां दे तांजवी कसे निशा पीदे उमीदवार तरंजी सिंग संदू जित हासल करनगे